सुमन की बग्या में आपका स्वागत है और मेरा प्यार बना नमश्कार भी आप सब के लिए तो आज मैं अपने टैरिस पे तर राई हूं बहुत ही प्यारा बहुत ही सुन्दर सा एक प्लांट है जिसको की प्लूमेरिया पुडिका के नाम से जाना जाता है और देखिए नाग चमपा भी कहा जाता है बहुत प्यारा लगता है लेकिन जो दूसरा नॉर्मल प्लूमेरिया होता है उससे और इसमें सिर्फ इतना सा ही डिफरेंस है कि इसमें जो खुश्बू नहीं होती और उस प्लूमेरिया में खुश्बू होती है अलबा में वो भी मैं आपको भी दिखाऊंगे और ये तो इतना प्यारा लगता है कि इसको bridal bouquet के नाम से भी जाना जाता है है तो ये भी एक चंपा की variety अच्छा और एक बात है कि चंपा के जितने भी plants होते हैं जितनी भी varieties हैं सारी varieties बहुत hardy होती हैं तो hardy से मतलब है आप इसको किसी भी तरह की soil में मिट्टी में किसी भी conditions में रखेंगे ये grow हो जाता है आप देखेंगे बाहर पार्क में road sides पे बहुत अच्छे से ये plant लगा होता है और इन दिनों महीने चलता रहता है और ये tree में ले लेता है अगर हम इसको थोड़ा सा ये जो नाग चंप है हम इसकी cutting करते रहें नीचे से इसकी pruning करते रहें तो इसको shrub की तरह हम भी हम अपने pot में रख सकते हैं और ये जो फूल देता है देखिए ये bunches में फूल आते हैं बहुत सुन्दर लगते हैं bunches में देखिए white color के फूल मन को मुह लेते हैं और साथ में देखिए बहुत सारी कलियां भी एक साथ कितने चार्शे फूल खिलते हैं और साथ में कलियां ही रहता है उसके बाद वो मुर्जा जाता है लेकिन ये कई दिन तक खिले रहते हैं प्लियोमेरिया के फूल चमपा के जिसको कहा जाता है और जैसे पैशन फ्लार है वो तो एक ही दिन के लिए आता है कृष्ण कमल जिसको कहते हैं वो भी फटा-फट से चला जाता है, लेकिन इसके फ्लार तो बने रहते हैं और देखिए इसकी leaves किती सुन्दर लग रही है मुझे लगता है नाग चमपा इसलिए का जाता है, इसकी आगे से शेप देखिए leaves की, विकल नाग की तरह शेप आ रही है मुझे तो कई बर नाग की तरह लगता है और कई बर लगता है, नाग चमपा इसलिए का जाता है, और कभी-कभी तो देखिए चमच की तरह भी लगता है मुझे एक विशेश प्रकार की leaf है देखिए, कितनी सुन्दर मेरे ख्याल से ऐसी कोई leaf नहीं मैंने देखिए, कितनी प्यारी लग रही है एकदम पहले लंबी आ रही है और फिर आगे आके उसकी shape बन रही है बहुत सुन्दर लगता है और फूल तो है ही है, सुन्दर अभी मैं आपको वो भी दिखाऊंगी जो चमपा, दूसरा plumeria alba है वो भी अभी दिखाऊंगी आपको और जहां तक हम इसकी care tips की बात करते हैं तो इसको sunlight की बात करेंगे सबसे पहले तो इसको तेज धूप बहुत पसंद है और जहां तक हम मिट्टी की बात करते हैं तो इसको well drained मिट्टी चाहिए और पानी इतना देंगे moderate कि दें और नीचे से पानी निकल जाए खड़ा नहीं रहना चाहिए और नहीं तो root rots वगएरा हो जाते हैं और fertilizer इसको हम every once दे सकते हैं यह आप compost बना रहे हैं तो liquid compost दे दीजिए साथ साथ में और liquid compost का जो पानी निकलता है जब हम compost बनाते हैं उसका जो पानी निकलता है वो दे दीजिए इसको तो भी यह बहुत बढ़िया से चलता रहता है और एक और बात है कि पानी अगर हम कम देंगे तो full ज़्यदा आएंगे अगर हमें full चाहिए तो हमें कम पानी देना पड़ेगा जैसे euphorbia होता है उसमें भी अगर हम पानी देते रहेंगे तो पत्ते ही पत्ते देता रहता है वो full नहीं देता अगर हमें full चाहिए तो पानी थोड़ा कम देना पड़ता है हमें और जहां तक हम इसकी leaves की भी बात हो गई नीम oil spray देते रहना चाहिए ताकि अगर कोई भी insect आए तो वो attack ना कर पाए इसके उपर और बाकी तो आप देखी पा रहे हैं कि अच्छे से चल रहा है और मैं आप के साथ इसकी propagation की भी बात करना चाहती हूँ कि इसकी propagation जो है वो stem cutting से बहुत easily propagation इसकी हो जाती है और अगर हम इसकी stem को जैसे अभी तो इसकी एक आ रही है stem अगर और आ रही है उसको हम cut करके और अपने potting mix में लगा देंगे तो easily grow हो जाती है और अभी तो fully बहुत सुन्दर लग रहे हैं इसके और देखे मैं आपको ये दिखा रही थी ये ये नीचे देखिए मेरी ये वली stem जो है ये इस तरह से आ रही थी और मेरा ही जैसे आ रही थी और मेरा ही हाथ लगने से इसTEMuke तूट गई और मैंने इसको यहीं grow कर दी है और मुझे लगता है आ जाएगी इसकी roots भी आ जाएंगी तो अब मैं आपको अपने यह देखिए जो root notes देख रही है आपको जितनी भी इन सभी notes में से अगर हम cutting करके इसको potting mix में डालेंगे तो roots आ जाती है easily आ जाती है बस थोड़ा सा पानी देखना चाहिए कि moisture का रेनी season उससे पहले लगाएंगे बारिश आएगी रेनी रेन का पानी आएगा तो यह जल्दी से roots आ जाती है तब ही हम सारे ही अपने generally podों की जिनकी भी हम stem cutting से regrow करते हैं उनको हम यही कोशिश करते हैं कि बारिश आन उतारते रहना चाहिए वो तो सभी plants में हैं कि हमें उतारते रहना चाहिए और मैं चली है अब आपको मैं ले चलूंगी अपने Plumeria Elba के पास देखिए चलते चलते रास्ते में विंका भी आ रखा है काफी और यह पाम है और मांडे विला तो बहुत अच्छे से white मांडे वि और वाइट रेन लिली भी बहुत खिली हुई है आज काफी सारे फूल खिले हुए देखिए येलो अलमेंडा भी है और यहां देखिए जैट ट्रोफा भी आ रखा है और बाकी चोटे चोटे पॉर्चुले का वगरा तो बहुत खिले हुए है जल्दी से लग रहा है कि मैं आपको प्लियोमेरिया अलबा भी दिखा हूँ उसके भी फूल कितने सुन्दर है देखिए तो हम पोंच गए हैं प्लियोमेरिया अलबा के पास इसके देखिए इसके भी फूल वाइट ही है थोड़े से अब आप देख पाएंगे कि फूलों में डिफरेंस क्या है इसमें काफी भीनी भीनी खुशबू आ रही है इसमें और ये वाला आप आम देखेंगे रोड साइट्स पे लगा हुआ है और इस सीजर में तो खूब अच्छे से फूल दे रहा है पार्क में भी लगा रहता है बड़े बड़े और वैसे भी ऐसे वाले प्लांट्स जो खूब ब गए होंगे कि इनके फूलों में और नाग चंपा के फूलों में क्या डिफ्रेंस है और देखिए नीचे तक नीचे मैंने जेड भी लगा रखा है इसके जो नीचे की मिट्टी है और इसके पत्तों में देखिए इसके पत्ते किस तरह के होते हैं और उसके पत्ते किस तरह स और यहां चम्मज की शेप कह लिजिए, बहुत सुन्दर लगते हैं, चलिए वापिस हम जा रहे हैं अपने नाग चमपा की तरफ, जो की रास्ते में हैं, हम और भी पोधे व्यू टेरिस का आ जाएगा, देखिए ये मैक्सिकन पेटूनिया भी आया हुआ है, ये परपल वाल और पीछे धतूरा भी एक आ गया है, और हम फिर से आ गए हैं अपने नाग चमपा के पास, जो की बहुती सुन्दर लग रहा है मुझे, और इसी के साथ ही मैं आप लोगों से विदा भी लेना चाहूंगी, लेकिन लाइक, शेयर कर दिजेगा, सब्सक्राइब कर दिजेग तक आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आ जाए, हैपी गाडनिंग, ओके, बाई फ्रेंड्स